गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज की डिजिटल क्लास में आप सबका स्वागत है। इस विषय के वीडियो अब आप एक साथ देख सकते हैं। इसके लिए मेरी चैनल में जाके प्लेलिस्ट में इस विषय के आप सारे वीडियोस एक साथ देख सकते हैं। तो बच्चों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे हिंदी सुरभि दो का काव्य नंबर नौ। काव्य का नाम है सच्चे मित्र। तो बच्चों, इस कविता में हमें सच्चे मित्र किसे बनाना चाहिए इस बारे में कहा गया है कि हमारा सच्चा मित्र कौन है। तो यहाँ पे जो दिखाई दिया गया है कि ये एक बालक है, वो पेड़ को पकड़कर खड़ा है, पेड़ को अपने गले से लगाकर खड़ा है। इसलिए बच्चा कह रहा है, मेरा सच्चा मित्र है ये पेड़ है। पेड़ पौधे होते हैं वो हमारे सच्चे मित्र होते हैं, क्योंकि पेड़ पौधे हमें फल, फूल, औषधि, छाया आदि देते हैं। और पेड़ों की वजह से हमारे जो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड है वो कम हो जाता है और ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने लगती है। और ऑक्सीजन है वो हम श्वास लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हम है वो ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। पर वृक्ष है वो उल्टा करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं और ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। इसलिए हमें है वो वनों को काटना नहीं चाहिए, क्योंकि वनों को काटने से सारा, सारी धरती है वो उज्जड़ हो जाएगी। और पेड़ पर रहने वाले पशु पक, पेड़ पर रहते हैं जो पक्षी, वो सब कहाँ रहेंगे। इसलिए ये पशु पक्षी है वो हमें प्रश्न पूछ रहेंगे कि यदि तुम सारे पेड़ काट डालोगे तो हम कहाँ रहेंगे। और हमारे तो ठीक आप है वो आपके लिए भी यदि पेड़ कम हो जाएँगे तो आपका जीना भी मुश्किल हो जाएगा। इसलिए वो कहते हैं कि पेड़ों को काटो मत। मानव तेजी से वनों को काट रहा है, ऐसे में न जाने कितने ही पशु पक्षियों के घर उड़ उजड़ उजड़ जाते हैं। इस कविता में पक्षी हमसे पूछ रहे हैं कि वे अपना घोंसला कहाँ बनाए। साथ ही हमें सिखा रहे हैं कि पेड़ हमारे सच्चे मित्र हैं, उन्हें मत काटो। चिड़ियों ने आवाज उठाई, कहाँ बनाए नीड। नीड यानी घर। रोज पेड़ कटते जाते हैं, बढ़ती जाती भीड़। तो पक्षी बोल रहे हैं, चिड़िया बोल रही कि हम है वो अपने घोंसले कहाँ बनाए, क्योंकि तुम तो रोज पेड़ काट रहे हो। यदि इतने सारे पेड़ काटोगे तो हम सब पक्षी अपना घर कहाँ बनाएँगे, अपना घोंसला कहाँ बनाएँगे। रोक कुल्हाड़ी बात हमारी सुनो जरा कुछ खास, पेड़ न होगे तो फिर कैसे हम तुम लेंगे सांस। तो वो लकड़हारा है ये, उसको कह रहा है कि यदि तुम रोज रोज ऐसे कुल्हाड़ी से पेड़ काटते रह तो रहोगे तो हम तुम दोनों सांस कैसे ले लेंगे, क्योंकि हम सब जानते हैं कि पेड़ों की कमी के कारण ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और ऑक्सीजन की कमी के होगी तो हमारे लिए वो सबसे बड़ा नुकसान है, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य है वो ऑक्सीजन है वो उसकी मात्रा ज्यादा होती है और वातावरण में भी ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी तो फिर वर्षा भी नहीं आएगी। यदि पेड़ पौधे नहीं होंगे तो वर्षा भी नहीं आएगी और धरती का जो उज्जड़पन है यानी जो रेगिस्तान की रहती है वो वनों के आगे बढ़ जाएगी और सारा धरती को रेगिस्तान बना देगी। यदि पेड़ नहीं होंगे तो वो धरती है वो जब बारिश आएगी तो धरती की सारी जमीन का पानी है वो सारी रेत बह, धूल बहकर नदियों में मिल जाएगी। यदि पेड़ होंगे तो पेड़ की जड़ें उसे पकड़कर मजबूत रहेगी, रखेगी और जिससे के कारण हमारे है वो वातावरण में ऑक्सीजन की कमी भी नहीं होगी और वातावरण शुद्ध होगा, जिससे हम अपने सांस ले सके। क्योंकि यदि ऑक्सीजन जितनी मात्रा में वातावरण में होना चाहिए उतना नहीं होगा तो हम सब सांस नहीं ले सकते। और यदि पेड़ पौधे नहीं होंगे तो तो गर्मी भी ज्यादा होगी, गर्मी ज्यादा होगी यानी हमें है वो गर्मी भी ज्यादा लगी, जिससे वो गर्मी का पारा है वो पचास इक्यावन तक पहुंच सकता है और ये गर्मी हम सबके लिए असह्य हो जाएगी। पत्थर खाकर भी वे अपने मीठे फल बरसाते, रंग बिरंगी फूल निछावर करके वे हर्षाते। निछावर यानी हमें देकर, हर्षाते यानी वह खुश होते हैं। तो पेड़ पौधे होते हैं वो हमें, हम उसको पत्थर मारते हैं फिर भी वो हमें अपने फल और फूल देते हैं और देकर वो है बहुत खुश होते हैं। यानी हम उसे मारे और वो हमें हमारा भला करने के लिए फल फूल औषधि सब्जी आदि दे। कोई ऐसा ही होगा जो मार खाकर भी किसी को मारे नहीं और किसी को अपना बनाए। तो ये पेड़ पौधे होते हैं वो पत्थर खाकर भी हम पर मीठे फल देते हैं और रंग बिरंगी फूल निछावर यानी फूल देकर खुद खुश हो जाते हैं।
अपने पास बुलाकर हमको ठंडी छाया दी, आज बने हो उसके दुश्मन सच्चे मित्र वही। पेड़ पौधे है उसने ही हमको अपनी छाया देकर हमें है वो तृप्त किया, हमें अपना घोंसला बनाने के लिए जगह दी। और आपके लिए भी तो वृक्ष है वो बहुत ही उपयोगी है, फिर भी आप आज उसके ही दुश्मन बने हो जो आपके सच्चे मित्र है। तो यहाँ पर जो दिख रहा है, यह पेड़ कटकर यहाँ पर बिल्डिंगें बनी गई है। इसलिए यहाँ हम सब देखते हैं कि जहाँ जहाँ पर पेड़ पौधे हैं वहाँ पर पेड़ पौधे और जंगल मिटाकर अब नई नई इमारतों का निर्माण हो रहा है। तो यहाँ पर चिड़िया बोल रही है कि तुम यह नई नई इमारतों तो बना रहे हो, पर पेड़ पौधे मत काटो, क्योंकि पेड़ पौधे तुम्हारे दुश्मन नहीं, वो तो तुम्हारे सच्चे मित्र है। तो बच्चों, यहाँ पर काव्य खत्म होता है। इस काव्य से हमें यह सीखना है कि हमें है वो पेड़ पौधे कभी काटने नहीं चाहिए, क्योंकि वो हमारे सच्चे मित्र है, क्योंकि वो हमें फल, फूल, दवाइयाँ, औषधि, छाया आदि देते हैं। इसलिए हमें कभी भी पेड़ पौधों को काटना नहीं चाहिए। हमें है वो पेड़ पौधे हमेशा लगाने चाहिए और सबको यही कहना चाहिए कि हम भी पेड़ लग, पौधे लगाएँगे और आप भी पेड़ पौधे लगाओ। यदि दुनिया का हर एक आदमी एक एक पौधा लगाएगा तो सारी दुनिया है वो हरी भरी हो जाएगी और यहाँ का वातावरण है वो भी ऑक्सीजन से ऑक्सीजन से भरा हो जाएगा, क्योंकि पेड़ पौधे होते हैं वो हमारे सच्चे मित्र होते हैं। तो बच्चों, यह कविता यहाँ खत्म होते हैं। अगले वीडियो में हम इस कविता का अभ्यास सीखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।